खबर है, सीएम आवास घेराव करने जा रहे संविदा कर्मियों पर पुलिस ने बरसाई लाठियां। जी हां दोस्तों, बेहद बड़ी खबर आ रही है। दोस्तों, बिरसा चौक पर पिछले एक महीने से आंदोलन कर रहे चौदहवें वित्त आयोग के संविदा कर्मियों पर शुक्रवार को पुलिस ने लाठियां चटकाई। आपको बता दें कि इस दौरान पंचायती राज लेखा लिपिक और जूनियर इंजीनियरों के लगभग आधा दर्जन से अधिक आंदोलनकारियों को चोटें आई है। आपको बता दें कि इसमें कुछ महिलाएं भी शामिल हैं। संविदा कर्मी पिछले एक महीने से अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। शुक्रवार को ये सीएम आवास का घेराव करना चाहते थे। आपको बता दें कि हाथ में बैनर के साथ नारेबाजी करते हुए jharkhand मंत्रालय की ओर आंदोलनकर्मी जाने लगे। आपको बता दें कि इसी दौरान बिरसा चौक पर पुलिस इन्हें घेर कर लाठियां चटकाई। खबर है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एक्सपी 100 पेट्रोल किया लॉन्च। जी हां दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एक्सपी 100 पेट्रोल को लॉन्च लॉन्च कर दिया है। कंपनी का इसमें दावा है कि इस, इसको यूज करने से वाहन की क्षमता आश्चर्यजनक रूप से बढ़ जाती है। जी हां, आपको बता दें कि दावा किया जा रहा है कि गाड़ी का माइलेज बढ़ने के साथ ही ड्राइविंग का अंदाज भी बेहद खास हो जाता है। फिलहाल इसे jharkhand के चुनिंदा शहरों में बेचने के लिए उपलब्ध किया जा रहा है। रांची में पेट्रोल पंप पर एक्सपी 100 पेट्रोल उपलब्ध कराया जा रहा है। हालांकि इसकी कीमत सामान्य पेट्रोल अस्सी रुपये प्रति लीटर के बदले सीधा दोगुना दाम एक सौ साठ रुपये प्रति लीटर रखा गया है। जी हां, आपको बता दें कि आईओसी ने हाल ही में देश का पहला 100 ऑक्टेन पेट्रोल लॉन्च किया है। कंपनी का दावा है कि एक्सपी 100 पेट्रोल से भारत दुनिया भर के उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जिनके पास बेहतर गुणवत्ता वाला ईंधन है। दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है। जी हां, बीएड में नामांकन के लिए मेरिट लिस्ट जारी, पहले तीन स्थानों पर छात्राएं। दोस्तों, jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी व गैर सरकारी बीएड संस्थानों में नामांकन के लिए आखिरी मेधा लिस्ट यानी कि मेरिट लिस्ट का सूची का प्रकाशन कर दिया है। इस बार राज्य मेधा सूची में पहले तीन स्थान पर छात्राएं हैं। एकेडमिक अंकों के आधार पर तैयार मेधा सूची में पहले स्थान पर पल्लवी कुमारी, दूसरे स्थान पर सावित्री हेम्ब्रम तथा तीसरे स्थान पर अनुप्रिया रही हैं। परिषद ने मेधा सूची में कुल छिहत्तर हजार तीन सौ इकसठ अभ्यर्थियों को शामिल किया है। इससे पहले परिषद ने औपबंधिक मेधा सूची जारी की थी, जिस पर आपत्तियां मंगाई गई थी।
खबर है, jharkhand हाईकोर्ट ने कहा 2019 से पहले की नियुक्तियों में नहीं दिया जा सकता आर्थिक आधार पर आरक्षण। दोस्तों, jharkhand के विभिन्न कार्य विभागों में सहायक अभियंता के वर्ष 2019 के पहले की नियुक्तियों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ नहीं दिया जा सकता। आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के बाद की नियुक्ति में ही लाभ दिया जा सकता है। आपको बता दें कि गुरुवार को jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी ने उक्त फैसला सुनाया। इसके साथ ही अदालत ने सरकार के विभिन्न कार्य विभागों में सहायक नियुक्ति के लिए निकाले गए विज्ञापनों को जी हां निरस्त कर दिया। साथ ही सरकार को नए सिरे से नियुक्ति विज्ञापन निकालने का आदेश दिया। खबर है, मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने पंचायती राज प्रभाग की हाई लेवल मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक की कार्यवाही पर अनुमोदन दिया। आपको बता दें कि लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर को मासिक मानदेय दस हजार एवं कनीय अभियंता को मासिक मानदेय सत्रह हजार रुपये मिलेंगे। दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, अब jharkhand में भी सड़क हादसे में घायल को अस्पताल पहुंचाने पर नहीं होगी पूछताछ। जी हाँ दोस्तों, उल्टे सरकार देगी ढाई हजार रुपये का इनाम। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है। मुख्यमंत्री hemant soren ने स्वास्थ्य विभाग से 31 जनवरी तक इस आशय का प्रस्ताव मांगा है। जी हाँ, मुख्यमंत्री hemant soren का मानना है कि सरकार की इस कोशिश से लोग सड़क हादसे में घायलों की बेझिझक मदद करेंगे। घायलों को समय पर मदद मिलेगी तो बड़ी संख्या में लोगों की जान बचाई जा सकेगी। यही नहीं, अब इस योजना के तहत घायलों के इलाज का पूरा खर्च भी सरकार उठाएगी। सुप्रीम कोर्ट और केंद्रीय परिवहन मंत्रालय का आदेश है कि घायलों को अस्पताल पहुंचाने वालों से कोई पूछताछ नहीं की जाए, उनकी पहचान का खुलासा नहीं किया जाएगा और अस्पताल से बिना झंझट उन्हें जाने की इजाजत दी जाएगी। खबर है, सस्पेंड हो चुके राशन कार्ड बहाल करने का मौका 30 जनवरी तक। दोस्तों, देश की कई राज्यों में नए राशन कार्ड बनाने का काम इस समय जोर शोर से चल रहा है। आपको बता दें कि नए राशन कार्ड के साथ साथ पुराने राशन कार्ड में भी नाम जोड़ने और हटाने का काम चल रहा है। ऐसे में अगर आपका राशन कार्ड कुछ दिनों से सस्पेंड चल रहा है या किसी कारणवश रद्द हो गया है तो आप अभी भी राशन कार्ड दोबारा से चालू करवा सकते हैं। आपको बता दें कि bihar, jharkhand, Uttar Pradesh, Uttarakhand और मध्य प्रदेश सहित देश के कई राज्यों में यह काम अभी चल रहा है। आपको बता दें कि bihar और उत्तर प्रदेश के भी आपूर्ति कार्यालयों में या ऑनलाइन आवेदन का यह काम पूरा कर सकते हैं। गौरतलब है कि इसी साल से पूरे देश में one nation one ration card योजना पूरी तरह से लागू होने जा रहा है। ऐसे में कई राज्यों में राशन कार्ड में दर्ज परिवार के प्रत्येक सदस्यों का आधार कार्ड आपूर्ति विभाग को उपलब्ध नहीं कराया गया था, जिससे कई राशन कार्ड धारकों का राशन कार्ड सस्पेंड हो गया। अधूरे दस्तावेज के कारण कई लोगों का राशन कार्ड ऑटोमेटिक ही रद्द हो गया।
खबर है, आने वाले दो तीन दिन बारिश, बर्फबारी और शीतलहर। दोस्तों, इन राज्यों में अलर्ट जारी। जी हाँ, उत्तर भारत में मौसम एक बार फिर बदला है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, bihar, jharkhand, पंजाब, हरियाणा में ठंड में वृद्धि हुई है। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को से एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हुआ है, जिसके असर से पहाड़ी राज्यों में बारिश और बर्फबारी होगी। उत्तर और उत्तर पश्चिमी राज्यों में बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि आने वाले दो तीन दिन तक तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी और शीतलहर चलेगी। उत्तर प्रदेश में ठंड में फिर इजाफा होने की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि एक दो, जी हाँ, एक दो तीन बाद तापमान में कुछ बढ़ोतरी होने की संभावना है, लेकिन उसके बाद इसमें गिरावट आएगी। jharkhand की राजधानी रांची समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में एक बार फिर ठंड बढ़ेगी। अगले 24 घंटे के दौरान न्यूनतम तापमान में 6 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज किए जाने की संभावना है। 23 जनवरी तक ठंड का असर देखा जाएगा। उसके बाद पश्चिमी विक्षोभ के कारण एक बार फिर से तापमान में बढ़ोतरी दर्ज होगी। खबर है, jharkhand में पंद्रहवें वित्त आयोग के संविदा कर्मियों की मानदेय पर लगी मुहर। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है। jharkhand में एक तरफ चौदहवें वित्त आयोग के संविदा कर्मी अपनी सेवा विस्तार की मांग को लेकर राजधानी रांची के बिरसा चौक पर प्रदर्शन कर रहे हैं और पुलिस की लाठियां खा रहे हैं। आपको बता दें कि वहीं दूसरी तरफ jharkhand की hemant soren सरकार पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत सेवा, जी हां, अनुबंधित संविदा कर्मियों के लिए मासिक मानदेय में अपनी मुहर लगा दी है। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में ग्रामीण विकास विभाग की हाई लेवल मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में 6 जनवरी 2021 को पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित अनुदान से पंचायतों में ग्रामीण निवासियों को सेवाएं प्रदान करने के लिए वार्षिक रखरखाव अनुबंध सेवा अनुबंध करने पर हाई मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक की कार्रवाई पर मुख्यमंत्री hemant soren ने अपना अनुमोदन दिया है। खबर है, केंद्र सरकार पर हमला, सोनिया गांधी बोली आंदोलनकारी किसानों को लेकर पूरी तरह असंवेदनशील हैं और अहंकार में, प्रधानमंत्री मोदी। दोस्तों, congress अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने मोदी सरकार पर चौमुखी हमला करते हुए आरोप लगाया है कि वह आंदोलनकारी किसानों को लेकर पूरी तरह असंवेदनशील और अहंकार में है। सोनिया ने अर्नब गोस्वामी के व्हाट्सएप चैट को लेकर सरकार को घेरते हुए कहा कि यह सरकार राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ कर रही है। उन्होंने खराब अर्थव्यवस्था, महंगाई और आम जन के लिए कोरोना वैक्सीन जैसे मुद्दे को उठाते हुए उसकी कड़ी आलोचना की। पार्टी ने तीन प्रस्ताव पारित कर घोषणा की कि congress किसानों के समर्थन में ब्लॉक से लेकर राज्यों तक आंदोलन, घेराव और सम्मेलन करेंगी। ब्लॉक स्तर पर 10 फरवरी तथा जिला स्तर पर 20 फरवरी तक और राज्यों में 28 फरवरी तक यह कार्यक्रम चलेंगे।
तो दोस्तों, ये था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, मुख्य समाचार और ताज़ा खबरों की सुर्खियां। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कर बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले सभी लेटेस्ट breaking news की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अब इसी के साथ हम इजाज़त दें, नमस्कार।